हेलो फ्रेंड्स तो welcome to my channel Ratan Baisa ki Rasoi. आज हम हमारी रसोई में बहुत ही शानदार langar wali dal की रेसिपी लेके आए हैं। langar wali dal बनाना फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल है, उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो शुरू करते हैं। तो langar wali dal बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप चना दाल और आधा कप काला उड़द की दाल ले ली है। लंगर में स्पेशली यही दालों का यूज़ किया जाता है। तो मैंने यहाँ पे आधा आधा कप दोनों समान मात्रा में ले लिए हैं। इसे अच्छे से धो के कुकर में पाँच सीटी से मैं इसे बॉईल करके ले लूँगी। चने की दाल है, इसीलिए इसकी सीटी जो है आपको पाँच लेनी है ताकि वो अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए, ये हमारी दाल जो है परफेक्टली पक चुकी है। कुकर की पाँच सीटी मैंने ले ली है। कुकर को ठंडा होने के बाद मैंने इसे बाहर निकाल दिया है। तो मैंने यहाँ पे एक प्याज को बारीक काट लिया है, लहसुन और अदरक को बारीक कूट के ले लिया है, एक करी पत्ता का बंच लिया है, टमाटर और हरी मिर्ची। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कढ़ाई ले लेंगे और कढ़ाई के अंदर हम यहाँ पे डाल देंगे घी। आप चाहे तो तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये हमने इसके अंदर घी डाल दिया है। घी अच्छा से गर्म हो चुका है। अब हम डाल देंगे जीरा और एक टीस्पून राई। एक टीस्पून जीरे का इस्तेमाल किया है, एक टीस्पून हम यहाँ पे राई का इस्तेमाल कर रहे हैं। राई हमारी अच्छे से छटक रही है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे हींग। तो एक पिंच के करीब हम यहाँ पे हींग डाल देंगे। दो मैं यहाँ पे कश्मीरी साबुत मिर्ची का इस्तेमाल कर रही हूँ और ये कड़ी पत्ता डाल देंगे। जैसे जैसे ये पकेगा इसके पत्ते और डंठल जो हैं अलग-अलग हो जाएँगे। अब हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज का कच्चापन निकलने तक हम इसे पका देंगे। तो प्याज का कच्चापन निकलने तक हम इसे अच्छे से पका लेना है। गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पे लो मीडियम ही रखी है। मिर्ची को मैंने काट के डाल दिया है। मिर्ची को भी थोड़ा सा पकने देंगे। अब हम यहाँ पे डाल देंगे अदरक और लहसुन, जिसको मैंने कूट के रख दिया है। लहसुन और अदरक को आप कूट के डालिए, इसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है दाल के अंदर। तो इसका कच्चापन निकलने तक हम इसे घी में अच्छे से पका देंगे। अब हम डालेंगे मसाले। तो आप चाहे तो मसाले ऐसे भी डाल सकते हैं। मैं मसालों को जो है एक बाउल के अंदर ले के पानी डाल के घोल बना के डालती हूँ। तो धनिया पाउडर डाल दिया है, हल्दी पाउडर डाल देंगे, लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। नमक डाल देंगे, नमक भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। थोड़ा सा हम गरम मसाला डाल देंगे।
तो इन सारे मसालों के अंदर थोड़ा सा हम डाल देंगे पानी और इसका घोल बना लेंगे। इस तरह से मसाले डालने से सब्जी में मसाले जो हैं जलते नहीं हैं। तो मैं जो है इसी प्रोसीजर से डालती हूँ, इसके लिए आपके साथ मैंने शेयर किया है। तो ये हमारे मसालों का घोल भी जो है बनके रेडी हो चुका है। ये देखिए, तो अब हम इस घोल को जो है इसके अंदर डाल देंगे और इसे हम अच्छे से पका लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके बाउल के अंदर उसे भी डाल देंगे और इसे हम थोड़ा सा अच्छे से पका लेंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर दीजिए। तो अब हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ टमाटर और इसे भी हम अच्छे से पका देंगे, यानी कि मसाला जब तक घी छोड़ना शुरू ना करे तब तक हमें इसे पकाना है। तो मसाला हमारा पक रहा है, गैस की फ्लेम हाई रखी है मैंने यहाँ पे। ये देखिए मसाले ने जो है घी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम इस स्टेज पे जो हमने दालों को उबाल के रखा है उन्हें हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। स्पेशली फ्रेंड्स दाल जो है थोड़ी थिक ही अच्छी लगती है, पतली दाल ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है क्योंकि हम इसे रोटी के साथ सर्व करते हैं। तो दाल को जो है हम अच्छे से पका लेंगे और थोड़ी सी थिक ही रखेंगे। तो दाल हमारी पक गई है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे नींबू का रस और इसे हम एक सर्विंग प्लेट में डाल देंगे। दाल में अच्छे से उबाल आने तक आपको अच्छे से पकाना है। अब हम इसे धनिया पत्ता से गार्निश कर देंगे। बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स, लंगर की दाल जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है क्योंकि उसमें बहुत सारे प्यार होता है। तो।